सभी ह्यूमन बींग्स की कुछ ना कुछ फीलिंग्स, कुछ ना कुछ बिहेवियर, कुछ ना कुछ मोटिव्स होते हैं। उसके बारे में जानना कि आपके मोटिव्स, आपके बिहेवियर, आपकी फीलिंग्स क्या हैं और आप किस तरीके से दूसरों से डिफरेंट हैं, अलग हैं और किस तरीके से दूसरों में सिमिलर हैं, क्या मतलब कि कौन सी फीलिंग सेम है, कौन सी फीलिंग डिफरेंट है, क्या मोटिव सेम है, कौन सा मोटिव डिफरेंट है, आपका मोटिव क्या है, इन सब के बारे में जानना क्या होता है, Self Awareness कहलाता है। Who one is and how similar to और डिफरेंट फ्रॉम अदर, आप कौन हैं और आप कैसे दूसरों से सिमिलर हैं या फिर डिफरेंट हैं, इसके बारे में जानना ही Self Awareness कहलाता है। इसमें हम क्या जानते हैं, इसमें हम जानते हैं कि हमारा क्या स्ट्रेंथ, हमारी क्या वीकनेस है। Gaining insight into one's behavioural strength and weakness, हमारे कौन से बिहेवियर जो है हमारी मजबूती है और कौन सा ऐसा बिहेवियर है जो हमारी कमजोरी है, यानी कि हम बहुत जल्दी डर जाते हैं, हम बहुत जल्दी घबरा जाते हैं, तो ये क्या है, ये आपकी वीकनेस है। लेकिन आप बहुत अच्छे स्पीकर हो, आप बहुत अच्छे सिंगर हो, ये ठीक है, आप बहुत मोटिवेट रहते हो, तो ये आपका स्ट्रेंथ है। तो ये आपको जानना होगा, ये आपको जानना होगा, तभी तो आप उसके अकॉर्डिंग अपने बिहेवियर को मोटिवेट कर, अपने बिहेवियर को मॉडिफाई कर पाएंगे। Assessing how one's is perceived by other, यानी कि दूसरा मुझे किस तरीके से परसीव करता है, दूसरा मेरे बारे में क्या सोचता है, इसके बारे में मैं जानना, ये Self Awareness में कहला आता है। How others are impacted based on one's behaviour and conduct, और आप किस तरीके से बिहेव करते हो या फिर अगर आप कोई काम करते हो तो इससे दूसरे पे क्या इंपैक्ट पड़ता है, इसके बारे में भी जानना समझना क्या आता है, Self Awareness कहलाता है। तो Self Awareness यानी कि अपने बारे में अवेयरनेस को बढ़ाना, आपके बारे में दूसरा क्या सोचता है और आप अगर कुछ करते हो तो उससे दूसरे पे क्या इंपैक्ट पड़ता है, इन सभी चीज़ों के बारे में जानने के लिए johari window का जो है वो डेवलप किया गया। तो johari window क्या है, technique for improving self awareness within an individual, it helps in understanding your relationship with yourself and other. तो ये johari window क्या है, ये एक टेक्निक है जिससे कि आप अपने बारे में तो जान ही सकते हो, साथ ही साथ अपने रिलेशनशिप के बारे में कि दूसरों के साथ आपका रिलेशनशिप कैसा है उसके बारे में जान सकते हो। जैसे आपने देखा होगा कि कुछ लोग आपकी लाइफ में ऐसे होते हैं जो आपके बारे में सब कुछ जानते हैं और वहीं पर कुछ लोग ऐसे होंगे जो आपके बारे में सब कुछ नहीं जानते हैं। तो अगर आप सपोज करें कि कभी आपने कोई गलत बिहेवियर शो भी किया तो जो आपके बारे में सब कुछ जानता है वो आपसे बुरा नहीं मानेगा, क्यों? क्योंकि उसको पता है कि आप कैसे हो। लेकिन वहीं पर अगर आप किसी दूसरे पर्सन के साथ जो आपके बारे में नहीं जानता डिटेल में और आप उसके साथ कोई निगेटिव बिहेवियर शो करते हो तो वो हो सकता है आपसे अलग हो जाएगा, दूर हो जाएगा, क्यों? क्योंकि उसके बारे में आपको सारी चीज़ें नहीं पता है। तो ये रिलेशनशिप पे डिपेंड करता है, यानी कि आपको आपके बारे में पता है कितना नहीं पता और सामने वाले को कितना आपके बारे में पता है, ये इससे रिलेशनशिप डेवलप होते हैं। सब कुछ पता होगा तो सामने वाले के साथ आपके रिलेशनशिप अच्छे होंगे क्योंकि आपको जानेगा समझेगा। लेकिन अगर सामने वाले को कुछ भी नहीं पता है आपके बारे में और आप कुछ निगेटिव कर देते हो तो इससे रिलेशनशिप टूट भी जाते हैं। तो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में ये इंपॉर्टेंट है कि आपके बारे में सामने वाले को कितना पता है और आपने क्या क्या चीज़ें छुपाई हैं। It was developed by American psychologist Joseph Luft and Harry Ingham in 1955। तो johari window जो है कॉन्सेप्ट है, जो टेक्निक है कि जिससे आप Self Awareness को बढ़ा सकते हैं, ये जो कॉन्सेप्ट है वो अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट जोसेफ लफ्ट और हैरी इंगम द्वारा डेवलप किया गया था 1955 में। और ये जो आप देख रहे हैं ना, जोसेफ और हैरी, तो जोसेफ और हैरी को मिला के क्या हुआ, जोहरी हो गया। तो named the model by combining their first name Joseph and Harry, तो johari window. ठीक है, तो विंडो मतलब कि यहाँ पे चार क्वाड्रेंट होते हैं जिससे कि आप अपने आप को देख सकोगे और दूसरे को भी देख सकोगे। विंडो का मतलब क्या, खिड़की से हम देखते हैं ना कि हम अपने आप को भी देख सकते हैं, सामने वाले को भी देख सकते हैं। तो, तो johari window, हम सभी के लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसी बातें होती हैं, कुछ ना कुछ ऐसे फीलिंग्स या मोटिव्स होते हैं जो सिर्फ हमें पता होती हैं, दूसरों को नहीं पता होती हैं, यानी आपके पास आसपास जो लोग रहते हैं उनको नहीं पता होती। वहीं पे कुछ ऐसी फीलिंग्स मोटिव्स होती हैं, बिहेवियर होता है जो हमें भी पता होती हैं, सबको पता होती हैं। वहीं पे हमारे बारे में ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती हैं जो सामने वाले को पता हो सकती है, सामने वाला हमारा बिहेवियर देख के समझ जाता है, लेकिन हमें अपने बारे में नहीं पता होती है। बहुत सारे ऐसे टैलेंट होते हैं, लाइक डिसलाइक होती हैं। तो इसी के बेसिस पे johari window में फोर क्वाड्रेंट में डिवाइड किया गया, open, blind, hidden, unknown. The window consist of four segment और panes of human interaction. All of the element together provide comprehensive view of individual. तो ये चारों एलिमेंट जो होते हैं ना, ये आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव व्यू प्रोवाइड करते हैं अपने बारे में, आपको अपने बारे में एक कॉम्प्रिहेंसिव व्यू प्रोवाइड करते हैं। तो आप जैसा कि स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ओपन यानी कि पब्लिक क्वाड्रेंट, हिडन यानी कि private quadrant, blind and unknown, ये चार क्वाड्रेंट होते हैं। इन चारों के बारे में आगे डिटेल में देखेंगे कि ओपन, हिडन, ब्लाइंड और अननोन का मतलब क्या हो गया। तो gives to look at what one is one's social exchange and what one is not, यानी कि ये जो johari window है आपको ये एक जो है एक लुक देता है कि आप जो है आपके बारे में सोशली कौन कौन सी इंफॉर्मेशन है और कौन कौन सी चीज़ें सोशली नहीं है एक्सचेंज होती हैं, यानी कि कौन सी इंफॉर्मेशन आप लोगों को बताते हो, कौन सी इंफॉर्मेशन आप लोगों को नहीं बताते हो अपने बारे में, फीलिंग, इमोशन, मोटिव को नहीं बताते हो, उसके बारे में आप यहाँ इस johari window से एक लुक ले सकते हैं, एक देख सकते हैं। तो सबसे पहले आता है ओपन क्वाड्रेंट यानी कि पब्लिक क्वाड्रेंट यानी कि एरेना। पब्लिक क्वाड्रेंट का मतलब क्या हो गया कि जो आपके बारे में सब, जिस आपकी फीलिंग्स, मोटिव या बिहेवियर के बारे में सबको पता है, यानी कि यहाँ पे आपके लाइफ में कुछ ऐसे बिहेवियर, कुछ ऐसे फीलिंग्स, कुछ ऐसे इमोशंस या मोटिव्स होते हैं जो सबको पता होता है, यानी कि आपको भी पता होता है और सामने वाले को भी पता होता है। Such behaviour, feelings and motives you know about yourself and other also know about you, यानी कि सपोज करिए कि आपको जो है आईएएस बनना है, तो आईएएस बनना है ये मोटिव आपको भी पता है और सामने वाले को भी पता है, लोगों को भी पता है कि आपको आईएएस बनना है। तो इसमें क्या होता है कि इस टाइप के लोग क्या होते हैं, वो स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, ओपन होते हैं और शेयरिंग होते हैं। ठीक है, ये क्या है, आपको सारी बातें अपना बता देंगे कि वो कहाँ रहते हैं, क्या नाम है, कितना अर्न कर रहे हैं, कुछ भी छुपाएंगे नहीं, सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन आपको वो बता देते हैं। तो ओपन क्वाड्रेंट होता है, यानी कि आपके बारे में कई सारे ऐसे इन्फॉर्मेशन होंगी जो आपको भी पता होंगे और सामने को भी पता होंगे, तो वो किस में आ जाएगा, ओपन क्वाड्रेंट में आ जाएगा। वहीं पे कुछ आपकी लाइफ में ऐसे फीलिंग्स, मोटिव्स होते हैं या फिर बिहेवियर होता है जो आपको तो पता होता है लेकिन दूसरों को नहीं पता होता है। Such behaviour, feeling and motives you know about yourself but others do not know. ठीक है, आपको पता होता है लेकिन दूसरों को नहीं पता होता है। बहुत सारे ऐसे पास्ट में कोई एक्सपीरियंस रहा हो, कोई ऐसा सीक्रेट होता है या फिर कोई ऐसी फीलिंग्स होती हैं जो सिर्फ आपको पता होती हैं। आप सपोज किसी को लाइक कर रहे होते हैं तो वो लाइकिंग आपको ही पता होती है, जब तक कि आप सामने को बताओगे नहीं तो सामने को पता नहीं चलेगा, तो वो सिर्फ आपको पता होता है कि हाँ वो अच्छा लगता था आपको, लेकिन आपने क्या किया, आपने जो है किसी दूसरे को नहीं बताया, तो वो सिर्फ आपको पता, तो वो हिडन क्वाड्रेंट हो गया, प्राइवेट क्वाड्रेंट। क्लियर। इसी तरीके से पास्ट एक्सपीरियंस, आपके साथ कोई घटना घट चुकी थी प्रीवियस ईयर में, या फिर कभी घटना घटी थी जो सिर्फ आपके साथ घटी थी तो आप ही को पता है कि हाँ मुझे चोट लग गया था या फिर कुछ और हो गया था, आपने किसी को और बताया नहीं, तो वो हिडन क्वाड्रेंट हो जाता है। तो सभी के लाइफ में ऐसा कुछ ना कुछ सीक्रेट, कुछ ना कुछ पास्ट एक्सपीरियंस या फिर फीलिंग्स होती हैं जो लोग छुपाते हैं और दूसरों को नहीं बताते हैं, तो वो हिडन क्वाड्रेंट हो गया। और कहीं ना कहीं ये जो है तो है ना हिडन क्वाड्रेंट, इसको आपको रिमूव करना है। यानी कि अगर आप लोगों के बीच में सपोज इंटरपर्सनल बिहेवियर में इंपॉर्टेंट है कि अगर आप सामने वाले को अपनी सारी चीज़ें नहीं बताओगे तो कहीं ना कहीं रिलेशनशिप में ब्रेक डाउन आता है। तो सेल्फ डिस्क्लोजर यहाँ पे ज़रूरी है, आप अपनी चीज़ों को छुपाइए नहीं बल्कि बताइए, डिस्क्लोज करिए, शेयर करिए। नेक्स्ट जो क्वाड्रेंट आता है that is blind quadrant. Blind quadrant का मतलब क्या हो गया कि such behaviour, feelings and motives you do not know about yourself but others know. यानी कि ऐसी कई सारे बिहेवियर, फीलिंग्स और मोटिव्स होते हैं जो आपको अपने बारे में नहीं पता होती लेकिन दूसरों को आपके बारे में पता होती है। You do not know about yourself but others know. यानी कि जैसे कि आप बचपन में क्या करते थे, बचपन में कौन कौन सी हरकतें करते थे, ये आपके पेरेंट्स को पता होती है लेकिन आपको नहीं याद रहती हैं। आपने की होंगी लेकिन आपको याद नहीं रहती हैं, आपको पता नहीं होता है। या फिर बहुत सारे ऐसे टैलेंट होते हैं, लाइक और डिसलाइक्स होती हैं जो आपको नहीं पता होती कि हाँ ये आपका टैलेंट है, लेकिन सामने वाले को पता हो जाता है कि हाँ ये आपका टैलेंट है। अब समझ लीजिए आप बहुत अच्छा सिंगिंग करते हो या डांसिंग करते हो लेकिन आपको नहीं लगता है, लेकिन सामने वाला आपको बताता है कि यार you are a very good singer और you are very good dancer, आप इसमें करियर बना सकते हैं। तो कुछ लोग इंजीनियरिंग कर रहे हैं, कुछ लोग मैनेजमेंट का कोर्स कर रहे हैं, लेकिन वो अच्छा सिंगिंग कर सकते हैं, तो लोग को पता होता है ये तो अच्छा सिंगर है, लेकिन उसको नहीं पता होता है। तो कई सारे ऐसे टैलेंट या लाइक या डिसलाइक होते हैं जो आपको अपने बारे में नहीं पता होते लेकिन दूसरों को पता चलता है। क्यों? क्योंकि दूसरे आपको ऑब्जर्व करते हैं कि आप क्या बिहेव कर रहे हो, क्या कर रहे हो, क्या फीलिंग्स आपके, क्या मोटिव्स हैं। क्लियर? तो ब्लाइंड कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो इस केस में आप ब्लाइंड क्वाड्रेंट है तो इसको कैसे हटाया जा सकता है? इसके लिए आप क्या कहते हो, आस्क फॉर फीडबैक। यानी कि आपने देखा होगा कि बहुत बार कई लोग सिंगिंग कर रहे हैं, कोई परफॉर्मेंस दे रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो उसके बाद वो फीडबैक मांगते हैं कि आप प्लीज़ फीडबैक दीजिएगा, क्योंकि जब वो सामने वाला फीडबैक देता है ना तो उससे आपको अपने बारे में और पता चलता है कि हाँ अच्छा ये चीज़ भी है जो मेरे अंदर थी, आपको नहीं पता होती है, लेकिन सामने वाला ऑब्जर्व करके वो बता देता है। तो दैट इज ब्लाइंड क्वाड्रेंट। इसी तरीके से एक आता है अननोन क्वाड्रेंट। अननोन क्वाड्रेंट का मतलब क्या हो गया कि such behaviour, feeling and motives you do not know about yourself but others also do not know. यानी कि बहुत बार ऐसा होता है कि जो आपको अपने बारे में नहीं पता होता और सामने वाले को भी आपके बारे में नहीं पता, तो अननोन होता है, किसी को कुछ पता ही नहीं है उसके बारे में। तो जैसे कि आप सपोज करें कि बहुत बार ऐसा होता है कि आपके साथ कुछ ऐसी घटना घट गई जिसमें आप कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट लगा के अपने आप को बचाते हो। कई बार आपने देखा होगा कोई थ्रेटनिंग सिचुएशन आ गया, उस केस में जब आप पड़ जाते हो ना तो आप कुछ ऐसा दिमाग लगाते हो कि जो आपने आज तक कभी लगाया ही नहीं होगा। तो कुछ ना कुछ आपके ऐसे टैलेंट, कुछ ना कुछ ऐसा आपका जो है एफर्ट बाहर निकल के आता है जो आज तक कभी आपने यूज़ नहीं किया होगा उस टैलेंट का, और वो टैलेंट आप पहली बार शो करते हो। तो अननोन क्वाड्रेंट यहाँ पे क्या है, ये शेयर डिस्कवरी है। यानी आपको आपको कहते हैं ना कि जब तक आप आगे कदम बढ़ाओगे नहीं, जब तक ठोकर खाओगे नहीं, तब तक आपको पता नहीं चलेगा। तो ये वही चीज़ हो गई कि अननोन क्वाड्रेंट, यानी कि बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे हमारे अंदर क्या क्या टैलेंट है, हमारे अंदर क्या बिहेवियर है या फिर क्या मोटिव्स है, हमें पता नहीं होता, लेकिन जब कभी अचानक से सिचुएशन आती है तो वो टैलेंट बाहर निकल के आता है या वो फीलिंग, वो इमोशन बाहर निकल के आती है और तब हमें पता चलता है। तो ये डिस्कवर करना होता है अननोन क्वाड्रेंट। तो यही चार क्वाड्रेंट होते हैं जिसमें कि ओपन, ब्लाइंड, हिडन और अननोन क्वाड्रेंट है। ओपन यानी कि जो दोनों को पता होता है, आपको भी पता होता है, सामने वाले को भी पता होता है। ब्लाइंड, ब्लाइंड का मतलब क्या हो गया कि जो सामने वाले को पता है लेकिन आपको नहीं पता है। हिडन जो सिर्फ मुझे पता है, सामने वाले को नहीं पता है, ठीक है। और अननोन जो ना मुझे पता है ना आपको पता है, जब कोई अचानक कोई सिचुएशन आती है तो डिस्कवर होकर निकल के आता है। तो ये johari window होता है जिससे कि आप अपनी अवेयरनेस बढ़ा सकते हो, साथ ही साथ आपके बारे में दूसरा क्या सोच सकता है और आपके बारे में आपके बिहेवियर से, फीलिंग से दूसरे पे क्या इंपैक्ट पड़ सकता है। Wish you all the best, keep watching.